मुजफ्फरनगर के शाहपुर में एक सप्ताह पूर्व राष्ट्रीय इंटर कॉलेज के प्रबंधक और छात्र छात्राओं का विवाद तूल पकड़ता जा रहा है। दरअसल एक सप्ताह पूर्व शाहपुर थाना क्षेत्र के शाहपुर कस्बे के राष्ट्रीय इंटर कॉलेज के प्रबंधक राहुल कुटबी द्वारा कॉलेज के छात्रों के साथ मारपीट करते हुए सामूहिक रूप से दर्जनों छात्रों का मुंडन करा दिया गया और छात्राओं के साथ मारपीट तो की ही, वहीं आपत्तिजनक शब्द कहकर अपमानित भी किया था, जिसके बाद गुस्साए छात्र छात्राओं द्वारा शाहपुर बुढ़ाना मार्ग जाम कर जमकर नारेबाजी की थी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने निहत्थे छात्र छात्राओं पर लाठीचार्ज कर रोड से खदेड़ दिया था, लेकिन छात्र छात्राओं व कॉलेज प्रबंधक के बीच पनपा ये विवाद अभी खत्म नहीं हुआ है। सोमवार को सैकड़ों छात्र छात्राएं जिला विद्यालय निरीक्षक के कार्यालय पर पहुंचे और जमकर नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन करते हुए धरने पर बैठ गए। छात्र छात्राओं के धरने पर पहुंचकर राजकीय इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल ने छात्रों को कार्रवाई का आश्वासन देकर धरना समाप्त करा दिया है। छात्रों का कहना है कि आज भी हम टेस्ट छोड़कर यहां पहुंचे हैं, जो हमारे साथ उत्पीड़न हुआ है वो आगे किसी के साथ ना हो। हमारी मांग ये है कि राहुल कुटबी को अध्यक्ष पद से हटाया जाए, तभी हम कॉलेज जाएंगे, अन्यथा नहीं जाएंगे, चाहे हमें बोर्ड परीक्षा का ही बहिष्कार करना पड़े। वहीं जिला विद्यालय निरीक्षक के अवकाश पर होने के बाद राजकीय इंटर कॉलेज प्रिंसिपल ब्रिजेश कुमार जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यवाहक के पद पर इस समय तैनात हैं। इस मामले में उनका कहना है कि छात्र छात्राओं के ज्ञापन के आधार पर हम एक जांच टीम गठित कर उसकी जांच करा रहे हैं और जो भी दोषी होगा वो बख्शा नहीं जाएगा।
ऐसा है, राष्ट्रीय जनता इंटर कॉलेज शाहपुर में एक विद्यालय है, उसके जो अध्यक्ष हैं राहुल कुतुबी जी, तो बच्चों ने बताया उन्होंने ज़बरदस्ती उनके बाल मुंडन करवा दिया है, तो वही अपने प्रदर्शन कर रहे थे,
जी। जी। जी।
तो वही बच्चे आए थे। वो विद्यालय में भी प्रदर्शन किया उन्होंने वहाँ पे 2-3 दिन पहले। आज हमारे जिला विद्यालय कार्यालय जो है हमारा, उसमें आज वो प्रदर्शन कर रहे थे।
तो क्या उनकी मांगे थी?
उनकी मांगे ये थी कि जो वहाँ के अध्यक्ष हैं, जो हमारा मुंडन किया है, हमें न्याय मिलना चाहिए और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो, प्रधानाचार्य के खिलाफ और उनके खिलाफ। और उसी के संदर्भ में हमने 17 तारीख में ही समाचार पत्र के माध्यम से हमें सूचना मिली थी आप लोगों के माध्यम से कि ऐसे ऐसे हो गया है, तो हमने तुरंत एक जांच कमी उन्हें स्पष्टीकरण के लिए हमने आदेश कर दिया था 17 तारीख में ही। और आज भी जब उन्होंने अपना ज्ञापन दिया है तो हमने एक जांच समिति का गठन करके वो जांच करवा रहे हैं उसकी, और जो भी दोषी होगा बख्शा नहीं जाएगा।